नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अजे और स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल आल इमित्र सुलिसन पर दोस्तों आज किस वीडियो में हम बात करेंगे पियम किसान यूजना 2022 के बारे में दोस्तों यहापर नई अपडेट क्या है आपको बजा देत है चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में बेल आइकन पर पेस कर लिजिए ताकि आपको आने वाले इसी प्रकार के इंप्रोटेंट वीडियो की जनकरी समझे में पर मिलती रहे तो दोस्तों सुरू करते हैं आज का यह वीडियो तो दोस्तों यहापर हम बात कर र दोस्तों यहाप जुलाइक एक तिस इसकी लाजडेट थी लेकिन यहापर कई लोगों ने यहापर अभी तक केवाईसी नहीं की है जिसकी वजह से रहिस्तान सरकार और गौर्ण्मेंट ऑप इंडिया यह भारा सरकार समय से इन्पर इसकी लाजडेट बढ़ा रही है दो द सित्राजार किसानों ने अभी तक नहीं कराई है EKYC, यहाँ पर केंद्र सरकार की और सिप किसान सम्मानिदी के तहट दिये जने वाले अनुदान के लिए आदार EKYC अनुवारिय करने के बावजूद किसान अब इसमें रूशी नहीं ले रहे हैं, इस कारण सरकार को बार बा इसकी तित्री बढ़ानी पड़ रही है, EKYC के लिए पहले अंतिम तित्री 31 मार्स तेया की गई थी, लेकिं अंतिम तित्री तक सिर्फ 20% किसानों ने ही EKYC करवाई, सरकार ने इसकी तित्री को बढ़ा कर 31 मही बयबाद में 31 जुलाई की, लेकिन 31 जुलाई तक भी अधिक किसानों ने EKYC नहीं करवाई, तो अब फिर से तित्री बढ़ा कर 31 जुलाई की है, जिले में किसान सम्मा निदी योजना केता है, 2.25 लाग किसान अनुदान ले रहे हैं, इनमें से अब तक 1.50 लाग ने ही EKYC करवाई है, जिले के 75 जार किसानों ने अगस्त 31 तक EKYC नही कर सकते हैं, इमितर पर बायमेटर EKYC भी करा सकते हैं, तो दोस्तों आपको बता दूँ कि यहाँ पर जिन लोगों ने अभी तक भी EKYC नहीं की है, वो EKYC अपनी जल्द करा ले, अगर वो EKYC नहीं कराते हैं, तो उन्हें किसान सम्मा निदी योजना में मिलने वाले किस् इसकी official website pmkisan.gov.in पर आना होगा, और यहाँ पर आने के बाद दोस्तों, simply आपको यहाँ पर फारमर कोर्नर पर आना है, जो आपको यहाँ पर right side मिल जाएगा, इसकी just नीचे दोस्तों आपको जो पहला option दिखाए देगा, वो दिखाए देगा EKYC का, simply दोस्तों आपको यहा कर देना है, EKYC पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप से आपका आदा नमर पूछा जाएगा, दोस्तों आदा नमर डालने के बाद आपको simply करना क्या है, यहाँ पर अपना mobile नमर देना है, इसकी दोस्तों आपको यहाँ पर OTP की साहिता से अपनी KYC पून कर लेन है, दोस्तों यहाँ पर इस तरह की स्क्रीन आजाएंगी, और आप लिखा होगा कि आपकी KYC है, वो done हो चुकी है, दोस्तों इस प्रकार से आपर KYC कर सकते हैं, दोस्तों यहाँ पर इसकी जो last data है, वो है, यहाँ पर 31 अगस्त, अगर आप 31 अगस्त तक यहाँ पर KYC नहीं दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जैहिंद, पंदे मातरम